Hello friends, my name is Rajan. इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही ऑसम एक बटन होवर इफेक्ट क्रिएट करना सिखाऊंगा। सो गाइस, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियोस को शेयर कीजिए। गाइस, अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं। मैं अपनी Instagram Id का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, सो वहां जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूं ये होवर इफेक्ट जो कि आज हम क्रिएट करेंगे। तो अब मैं इस पर होवर करता हूं तो आप देखेंगे कि जो बटन का बैकग्राउंड कलर है वो डिफरेंट डिफरेंट कलर आ रहे हैं चेंज होकर। जैसे ही मैं होवर हटाता हूँ इसका बैकग्राउंड कलर है वो ब्लैक हो जाता है, और जैसे ही मैं होवर करता हूँ यहाँ पे मल्टीपल बैकग्राउंड कलर चेंज होंगे। ये देखिए। तो आज हम इस होवर इफेक्ट को क्रिएट करेंगे। तो चलिए हम इसको स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे सबलाइम टेक्स्ट में अपनी HTML file open की हुई है और यहाँ पे मैंने HTML का सिंटैक्स लिखा हुआ है। सो बॉडी टैग के अंदर मैं अपनी कोडिंग स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे मैं एक डिव क्रिएट करूँगा जिसे मैं क्लास दूंगा कंटेनर। कंटेनर के अंदर मैं एंकर टैग का यूज़ करूँगा और इस href के अंदर मैं लिखूंगा हैश और एंकर के अंदर मैं लिखूंगा रीड मोर। मैं इसे सेव कर देता हूं और इसे ब्राउज़र में ओपन कर लेता हूं। तो आप देख सकते हैं हमारी आउटपुट ये आ रही है। अब हम यहाँ पे इंटरनल CSS यूज़ करेंगे। सो यहाँ पे मैं स्टाइल टैग लगाऊंगा और इसके अंदर हम अपनी CSS करेंगे। सो, सबसे पहले मैं यहाँ पे यूनिवर्सल सिलेक्टर यूज़ करके सारे टैग्स की default margin, default padding zero कर देता हूँ। सो, यहाँ पे मैं लिखूँगा मार्जिन जीरो, पैडिंग जीरो और यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा box sizing border box. Guys, अगर आप Box Sizing के बारे में समझना चाहते हैं, मैंने Box Sizing पे एक फुल वीडियो क्रिएट किया हुआ है, आप उस वीडियो को देख के Box Sizing के बारे में समझ सकते हैं। मैं उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाकर देख सकते हैं। सो, इसे मैं कंटिन्यू करता हूं गाइज। सो, इसके बाद मैं यहाँ पे एंकर टैग की स्टाइलिंग करूंगा। टेक्स्ट डेकोरेशन नन कर देता हूँ। कलर में से दूंगा वाइट, पैडिंग में से दूंगा टॉप बॉटम से 16 पिक्सल, लेफ्ट राइट से 30 पिक्सल। बैकग्राउंड कलर में दे दूंगा हैश जीरो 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 यानी कि ब्लैक कलर। मैं इसे सेव करता हूँ, ब्राउज़र में जाके रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आउटपुट ऐसी आ रही है। अब हम इस बटन को सेंटर में लेकर आएंगे। सो सेंटर में लेके आने के लिए मैं इस कंटेनर की स्टाइलिंग करूँगा। सो मैं इसे कॉपी करता हूँ, यहाँ पे डॉट लगा के इसे पेस्ट करता हूँ। इसे मैं हाइट दूंगा 100 VH यानी कि वर्टिकल हाइट, और विड्थ में से दूंगा 100% display flex justify content center align items center. Refresh. आप देख सकते हैं हमारा जो बटन था वो सेंटर में आ चुका है। मैं यहाँ पे ए टैग को फॉन्ट फैमिली दे देता हूँ, Lato comma sans serif, save, refresh. आप देख सकते हैं हमारी फॉन्ट फैमिली यहाँ पे चेंज हो चुकी है। अब हम इस पे हॉवर इफेक्ट लगाएंगे। सो यहाँ पे मैं लिखूंगा ए और यहाँ पे मैं एनिमेशन का यूज़ करूँगा हॉवर पे। सो हमें यहाँ पे लिखना पड़ेगा कॉलन हॉवर और इसके अंदर मैं लिखूंगा एनिमेशन। एनिमेशन का नेम यहाँ पे आएगा बीजी कलर चेंज। यहाँ पे आएगी animation duration six S infinity linear. अब हम यहाँ पे की फ्रेम्स का यूज़ करेंगे। सो मैं यहाँ पे लिखूँगा at the rate की फ्रेम्स और यहाँ पे हमारा एनिमेशन का नेम यूज़ होगा और यहाँ पे 0% इसके अंदर मैं बैकग्राउंड कलर का यूज़ करूँगा। बैकग्राउंड कलर का कोड मैंने यहाँ पे रखा हुआ है। सो मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, मैं इसे यहाँ से कॉपी करता हूँ, पेस्ट करता हूँ, दोबारा से पेस्ट करता हूँ, एक बार और, एक बार और। सो यहाँ, यहाँ पे मैं कर दूंगा 20%, 40%, 60%, 80% और इसे मैं एक और बार कॉपी करूँगा, यहाँ पे मैं लिखूँगा 100%। सेव कर देता हूँ और यहाँ पे मैं बैकग्राउंड कलर चेंज कर देता हूँ। सो यहाँ से मैं इस कलर कोड को कॉपी करता हूँ, यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, यहाँ पे मैं कलर कोड को कॉपी करता हूँ, 40% में पेस्ट कर देता हूँ, कॉपी 60% वाले में पेस्ट कर देता हूँ, कॉपी 80% वाले में पेस्ट कर देता हूँ, कॉपी और हंड्रेड परसेंट वाले में इसको पेस्ट कर देता हूँ। मैं इसे सेव करता हूँ ब्राउज़र में जाके। अभी आप देखेंगे कि होवर इफेक्ट पे कुछ नहीं हो रहा है। रिफ्रेश, अब आप देखिएगा, ये देखिए यहाँ पे अब मल्टीपल कलर्स आ रहे हैं होवर पे, कि जो बटन का बैकग्राउंड कलर था वो यहाँ पे मल्टीपल कलर्स चेंज होते हैं होवर पे। अगर हम इसको होवर पे नहीं करवाना चाहते कि नॉर्मल जैसे बटन अब दिख रहा है विदाउट होवर, ऐसे ही इस पे कलर चेंज होते रहे, तो हम उसके लिए क्या करेंगे, इस एनिमेशन वाली प्रॉपर्टी को उठा के यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। रिफ्रेश। अब आप देखेंगे मैंने होवर नहीं किया, फिर भी यहाँ पे इस बटन का बैकग्राउंड कलर जो है वो चेंज हो रहा है। सो गाइस, आपने देखा कि हमने कितनी आसानी से एक ऑसम होवर इफेक्ट क्रिएट कर लिया है। गाइस, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी अगली वीडियो में। Bye bye, take care.